प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरिद्वार कुंभ मेले को प्रतीकात्मक रखने का किया आग्रह। कहा, इससे कोरोना संकट से लड़ाई में मिलेगी मदद। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने विभिन्न राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ समीक्षा बैठक की। कोरोना महामारी से निपटने के लिए राज्यों से मांगे सहयोग और सुझाव। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हरियाणा की बात कार्यक्रम के माध्यम से प्रदेशवासियों को किया संबोधित। कहा, प्रदेश में कोविड वैक्सीन की नहीं कोई कमी। और गेहूँ की खरीद का भुगतान सीधे बैंक खाते में आने से प्रदेश के किसान खुश। नमस्कार, मैं सुरेंद्र कुमार। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना महामारी के बढ़ते मामलों के मद्देनजर संतों से आग्रह किया है कि अब कुंभ मेले को कोरोना संकट के चलते प्रतीकात्मक ही रखा जाए। पीएम ने ट्वीट करते हुए कहा कि मैंने प्रार्थना की है कि दो शाही स्नान हो चुके हैं और कुंभ को कोरोना संकट के चलते प्रतीकात्मक ही रखा जाए। इससे इस संकट से लड़ाई को एक ताकत मिलेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरिद्वार के कुंभ मेले में शाही स्नान के दौरान कोरोना संक्रमित हुए संतों के स्वास्थ्य का हाल जाना। पीएम मोदी द्वारा कुंभ मेले को प्रतीकात्मक रखने की अपील पर स्वामी अवधेशानंद गिरी जी ने भी आम जनता से भारी संख्या में स्नान के लिए ना आने और नियमों का पालन करने की अपील की है। स्वामी अवधेशानंद जी ने ट्वीट करते हुए जनता से आग्रह किया है कि कोविड की परिस्थितियों को देखते हुए वे भारी संख्या में स्नान के लिए ना आए तथा कोविड 19 नियमों का निर्वहन करें।
माननीय प्रधानमंत्री जी का और आदरणीय गृह मंत्री से भी मेरी बातचीत हुई। माननीय गृह मंत्री अमित शाह जी से मेरी दो बार बातचीत हुई है, आज माननीय प्रधानमंत्री से बातचीत हुई है। वो ये इस तरह से चिंतित थे कि सबके प्राणों की रक्षा हो। और मैं भी ये कहना चाहूँगा कि धर्म बड़ी चीज़ है, पर उससे बड़े प्राण है। मैं कहना चाहूँगा आस्था बहुत बड़ी चीज़ है, पर आस्था से भी कहीं अधिक जीवन है, लोगों के प्राणों की रक्षा है। मैं आप सबसे एक अपील करना चाहता हूँ कि जिस ढंग से यहाँ आने वाले साधकों के नेगेटिव रिपोर्ट उनके पास हैं, जिस तरह से वो अपने यहाँ टेस्ट करा रहे हैं, जितने टेस्ट यहाँ किए गए कहीं नहीं हुए होंगे उतने, और उस तरह से उत्तराखंड में और हरिद्वार में वैसा संक्रमण नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं कहा जा रहा है कि कुंभ समाप्त हो गया है, ऐसा बिल्कुल नहीं कहा जा रहा कि कोई अब स्नान होगा ही नहीं। हाँ, हम आह्वान करते हैं, हम हृदय से और विनयपूर्वक ये आह्वान करते हैं जनता से कि वो सीमित संख्या में आए और कोविड नियमों का अनुसरण करें, उनका अनुपालन करें।
देश में कोरोना के मामलों की रोकथाम के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभिन्न राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ समीक्षा बैठक की। बैठक के दौरान डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि देश में वैक्सीन की कोई कमी नहीं है।
के पास एक करोड़ अट्ठावन लाख डोजेज हैं और जो कि एक हफ्ते के अंदर पाइपलाइन के अंदर सप्लाई के अंदर हैं वो एक करोड़ सोलह लाख चौरासी हजार डोजेज हैं। ये फिगर देने का सिर्फ आपको आइडिया ये है कि आप सब भी इस बात से आश्वस्त रहें कि कोई वैक्सीन की शॉर्टेज नहीं है हमारे पास।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने हर राज्य में नोडल अधिकारी नियुक्त करने के निर्देश दिए हैं और कहा है कि सभी राज्यों को कोरोना से निपटने के लिए आवश्यक सहायता प्रदान की जा रही है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोरोना महामारी से निपटने के तमाम प्रभावी कदम मिलकर उठाने के लिए राज्यों से सहयोग और सुझाव भी मांगे।
हर एक स्टेट एक अपना कोई नोडल ऑफिसर इस दृष्टि से ज़रूर अपॉइंट करे, क्योंकि जो जीनोम सीक्वेंसिंग के अंदर जो भी हमारे को म्यूटेशंस मान लीजिए दिखाई देते हैं तो उनका क्लिनिकल पिक्चर और पब्लिक हेल्थ के एंगल से कोरिलेशन, इसको करने के लिए जो क्लिनिकल पिक्चर की जानकारी है वो स्टेट से वापस मिलना हमको ज़रूरी है। उन पर्टिकुलर केसेस में ठीक ढंग से अपने यहाँ एनालिसिस करके और सर्ज को कल्पना करके भविष्य के लिए प्लान करके इंफ्रास्ट्रक्चर के संदर्भ में और दूसरी चीज़ों के संदर्भ में भारत सरकार को जो भी चीज़ें सही समय पर प्रोजेक्ट करेंगे हम उन सारी चीज़ों के अंदर और विशेष रूप से जो आजकल बेड्स के बारे में, ऑक्सीजन के बारे में, कुछ दवाइयों के बारे में जो भी बातचीत चलती है, जो हमारे लेवल पर जितने एक्शंस लेने हैं, we have initiated all of them.
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हरियाणा की बात कार्यक्रम के दौरान जनता को संबोधित करते हुए कहा कि आंदोलन करना हर किसी का लोकतांत्रिक अधिकार है, परंतु कोरोना महामारी से बचाव करना भी सभी की सामूहिक जिम्मेदारी है। इसीलिए किसानों को नैतिकता के आधार पर इस महामारी से बचाव के लिए अपना आंदोलन समाप्त कर देना चाहिए।
इसलिए मेरी अपील है ऐसे किसान बंधुओं से कि ये अवसर अब उस प्रकार के आंदोलन करने का नहीं है, इकट्ठे रहने का नहीं है। आपके आंदोलन को दर्ज किया जा रहा है। मैं तो यहां तक कहूंगा कि अगर कोरोना न हो, दोबारा से भी आपको इसी स्थिति में ऐसे ही आकर आंदोलन करना हमको कोई आपत्ति नहीं है। लोकतांत्रिक व्यवस्था बनाए रखनी चाहिए। लोकतंत्र जैसा हमारा अधिकार है, ऐसे दूसरों का भी लोकतंत्र का अधिकार है। तो हम किसी दूसरे के कष्ट का भी कारण न बने। तो मैं तो यही चाहूंगा कि हम लोग आज इस आंदोलन को यहीं समाप्त करें, अपने अपने स्थानों पर जाएं, अपने परिवार की भी चिंता करें, अपनी भी चिंता करें, अपने समाज की भी चिंता करें।
मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में औद्योगिक गतिविधियां बंद नहीं होंगी, वे चलती रहेंगी। मुख्यमंत्री ने श्रमिकों से आग्रह किया कि वे निश्चिंत होकर अपने कार्य में लगे रहें, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, उन्हें किसी प्रकार की कोई कठिनाई नहीं आने दी जाएगी।
था तो उसमें थोड़ा पैनिक ये थोड़ा ज़्यादा हो गया था। उसका दुष्परिणाम ये हुआ था कि बहुत से मजदूर वो पलायन करके अपने अपने घरों में दूसरे प्रदेशों में जाने लग गए थे। इस बार हम सावधानी बरत रहे हैं कि उस प्रकार का पैनिक न हो।
मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में कोविड वैक्सीन की कोई कमी नहीं है। उन्होंने कहा कि 20 अप्रैल से सभी विभागों के सहयोग से एक और टीकाकरण महाअभियान की शुरुआत की जाएगी, जिसमें यह सुनिश्चित किया जाएगा कि 45 वर्ष की आयु के सभी लोग टीका लगवा लें। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए कोविड अप्रोप्रिएट व्यवहार का पालन करना अत्यंत आवश्यक है। इसके लिए प्रदेश सरकार की ओर से सख्त कदम भी उठाए जा रहे हैं।
महामारी है, कोई केवल एक देश और प्रदेश की नहीं है। तो हमने जहां आवश्यकता थी उनको भी सप्लाई करना शुरू किया, लेकिन अपने भी प्रदेश, हर देश के हर प्रदेश को जितनी आवश्यकता है वो वैक्सीनेशन टीके भेजे जा रहे हैं। अपने प्रदेश में भी किसी प्रकार की कोई कमी नहीं है। कई प्रकार के जो ये टीके हैं वो लगाए जाते हैं। प्रतिदिन जितनी भी व्यवस्थाएं की गई हैं उसके अंदर अभी तक तीस लाख पचास हजार वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन के टीके ये सब लगाए जा चुके हैं। अभी 20 अप्रैल से एक बड़ा महाअभियान सभी विभागों के सहयोग से फिर से करने वाले हैं, ताकि 45 वर्ष से ऊपर की आयु के सब लोग ये वैक्सीनेशन का टीका ये अवश्य लगवा लें।
हरियाणा की मंडियों व खरीद केंद्रों में 1 अप्रैल से 16 अप्रैल तक लगभग 50 लाख टन गेहूं की आवक हुई है, जिसमें से 41 लाख टन से अधिक गेहूं की खरीद सरकारी एजेंसियों द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य पर की गई है। एक सरकारी प्रवक्ता ने इस संबंध में जानकारी देते हुए बताया कि 16 अप्रैल 2021 को खरीद सरकारी एजेंसियों द्वारा लगभग 2 लाख टन गेहूं की खरीद न्यूनतम समर्थन मूल्य पर की गई। उन्होंने बताया कि 16 अप्रैल 2021 तक कुल लगभग 873 करोड़ रुपए की अदायगी सीधे किसानों के खातों में की जा चुकी है। प्रवक्ता ने बताया कि सभी संबंधित अधिकारियों को हिदायतें जारी की गई है कि मंडियों में खरीदे गए गेहूं का उठान दैनिक आधार पर सुनिश्चित किया जाए ताकि मंडियों में गेहूं जमा ना हो और किसानों को अपनी उपज बेचने में कोई कठिनाई न आए। इसके अतिरिक्त मंडियों के निरीक्षण के लिए सरकार द्वारा वरिष्ठ अधिकारियों की ड्यूटी लगाई गई है ताकि खरीद कार्य में किसी प्रकार की बाधा न आए। किसानों के लिए चलाई जा रही किसान कल्याणकारी नीतियों के तहत अब किसानों को अपनी फसल की बिक्री करने के बाद भुगतान राशि सीधे उनके बैंक खातों में दी जा रही है, जिससे किसानों को काफी लाभ मिला है। किसानों ने कहा कि सरकार की इस लाभकारी नीति से उन्हें बहुत लाभ मिला है और वो बहुत खुश हैं। उन्होंने बताया कि पहले उन्हें अपनी धनराशि लेने के लिए महीनों तक चक्कर लगाने पड़ते थे और अब बहुत परेशानी का सामना उन्हें उस वक्त करना पड़ता था। उन्होंने सरकार की सराहना करते हुए कहा कि अब सीधा बैंक खातों में धनराशि आने से उन्हें किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हो रही।
ये सरकार ने जो स्कीम चलाई है खातों में पैसे डालने की, बहुत अच्छी है। हमने अपनी गेहूँ कल ही हम गेहूँ लेके गए जैसे परसों, और कल हमारे अकाउंट में पैसे आ गए। ना तो अब हमें आर टी ओ के पास जाना, उनके चक्कर लगाने, और हमारे अकाउंट में आ गए पैसे।
बहुत अच्छी स्कीम है जी यह खाते में पैसे आ जाए हैं और कोई अड़ती उड़ती का कोई चक्कर नहीं लगाने पड़ते। पहले चक्कर लगाने पड़े थे जी, कई कई दिन लग जाए थे और ये तो अपने खाते में पैसे आ जाए, किसी टाइम कटवा लो।
जमा बढ़िया काम कर दिया सरकार ने। आड़ती ते पैंडा छुट गया चक्कर मारन से। हैं, बहुत बढ़िया काम कराया सरकार।
क्या करा जी सरकार ने है इसमें अपने पैसे आड़ती के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और सीधे सीधे पीछे खाते में आ जाओ, नहीं तो बार बार चक्कर काटो, तड़का आइए परसों आइए। ये अपना ऐसा रोड पर जी रोड पर अपने पैसे खाते में अपने रोड पर कटवा गया अपना।
हमारे खाते में दो दिन पहले गई थी हमारी फसल, हमारे खाते में पीछे आ गई, बहुत बढ़िया कराया। ऐसे चक्कर काटने पड़ा करते भाई जी, अरीब काटने नहीं है, खाते में पीछे आ गए हमारे।
DD News Haryana पर देश और प्रदेश से जुड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारे साथ Facebook, Twitter और YouTube के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल को भी फॉलो कर सकते हैं। अब आप अपने मोबाइल फोन से क्यूआर कोड स्कैन कर हमारे YouTube चैनल पर सीधे पहुंच सकते हैं। देश में कोरोना संक्रमण का कहर बढ़ता जा रहा है। पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के दो लाख चौंतीस हजार छह सौ बानवे नए मामले सामने आए हैं। इसके बाद अब देश भर में सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर सोलह लाख उनासी हजार सात सौ चालीस हो गई है। बीते 24 घंटों के दौरान देश में कोरोना के कारण एक हजार तीन सौ इकतालीस लोगों की मौत हो गई। कोरोना मृत्यु दर घटकर एक दशमलव दो एक प्रतिशत रह गई है। वहीं अगर कोरोना टीकाकरण की बात करें तो बीते 24 घंटों में देश में तीस लाख चार हजार पाँच सौ चवालीस लोगों का टीकाकरण हुआ है। टीकाकरण कार्यक्रम शुरू होने के बाद से कोरोना वैक्सीन की अब तक कुल ग्यारह करोड़ निन्यानवे लाख सैंतीस हजार छह सौ इकतालीस खुराक दी जा चुकी है। वहीं प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले तैंतीस हजार आठ सौ सत्रह हो गए हैं और कोरोना संक्रमण से स्वस्थ होने वालों की संख्या तीन लाख चार हजार नौ सौ छह हो गई है। रिकवरी रेट नवासी दशमलव एक तीन प्रतिशत और मृत्यु दर अब शून्य दशमलव नौ आठ प्रतिशत हो गई है। अब तक कुल इकतालीस लाख एक हजार सत्तर व्यक्तियों का टीकाकरण हो चुका है। प्रदेश सरकार ने कोविड 19 के लगातार तेजी से बढ़ते मामलों को देखते हुए फैसला लिया है कि अंडर सेक्रेटरी और समकक्ष और इससे नीचे के अधिकारी कर्मचारी घर से काम कर सकेंगे। साथ ही कार्यालयों में उपस्थिति 50% रखने का भी निर्णय लिया गया है। प्रदेश के मुख्य सचिव कार्यालय की तरफ से जारी निर्देशों में कहा गया है कि डिप्टी सेक्रेटरी और इससे ऊपर के स्तर के अधिकारी नियमित रूप से कार्यालय आएंगे और जो अधिकारी किसी दिन कार्यालय में उपस्थित नहीं हो सकते वे फोन या अन्य माध्यमों से घर से कार्य करने के लिए उपलब्ध रहेंगे।
कंटेनमेंट जोन में रह रहे कर्मचारियों को जोन के डी नोटिफाई होने तक कार्यालय आने से छूट रहेगी। इन निर्देशों के साथ ही 45 वर्ष से ऊपर के सभी अधिकारियों व कर्मचारियों को कोविड वैक्सीन लगवाने की सलाह दी गई है। कोरोना महामारी से बचाव के लिए प्रदेश में टीकाकरण का कार्य सुचारू रूप से जारी है। करनाल सिविल अस्पताल के मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर पीयूष शर्मा ने बताया कि कोविड 19 का टीका पूरी तरह से सुरक्षित है और सभी लोगों को टीकाकरण अवश्य करवाना चाहिए। उन्होंने कहा कि सिविल अस्पताल में प्रतिदिन करीब 200 लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाई जा रही है।
प्रतिदिन लगभग 200 के करीब इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं और जब विशेष जो हमारा टीका उत्सव बना था, उस चार दिनों के दौरान हमारे यहाँ लगभग 300 के करीब इंजेक्शन प्रतिदिन लगाए गए। टीकाकरण हमारे पास एक ऐसा शस्त्र है, एक ऐसा शस्त्र जिससे हम बीमारी को हरा सकते हैं। टीकाकरण लग करवाने के पश्चात 70-80% आप वैसे सेफ हो जाते हैं बीमारी से, और अगर दुर्भाग्य से टीका लगवाने के पश्चात भी आपको बीमारी हो जाती है तो आप बीमारी की सीरियसनेस बहुत कम हो जाती है, बीमारी के कॉम्प्लिकेशंस नहीं होंगे।
उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने जिलावासियों से आग्रह किया है कि वो जरूरी कार्य के लिए ही घर से बाहर निकलें, मास्क का प्रयोग करें, शारीरिक दूरी बनाए रखें और सैनिटाइजर का प्रयोग करें। उन्होंने बताया कि कोविड 19 के टेस्ट की सुविधा जिला की सभी सरकारी चिकित्सा संस्थाओं में निःशुल्क उपलब्ध है।
प्रिकॉशंस हैं उनको अभी भी फॉलो करते रहें, क्योंकि जब तक सब लोग वैक्सीनेट नहीं हो जाते और वो भी जब उनकी सेकंड वैक्सीनेशन सेकंड टाइम का होता उसके बाद जब एंटीबॉडी जब तक नहीं बनती तब तक उसका खतरा जो है वो टला नहीं है। इसलिए मास्क पहनना, डिस्टेंसिंग का पालन करना, सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल करना, ये सारी जो प्रिकॉशंस हैं ये आगे भी आ, करते रहें।
टीकाकरण करवाने आए लोगों ने कहा कि वैक्सीन लगवाने से उन्हें कोई परेशानी नहीं हुई और ना ही कोई दुष्प्रभाव हुआ है। उन्होंने कहा कि सभी को टीकाकरण करवाकर खुद को और दूसरों को सुरक्षित करना चाहिए।
मैं यहाँ पर सेकंड डोज लेने आई हूँ। बहुत अच्छा अरेंजमेंट है। मैं तो यही कहती हूँ कि सबको वैक्सीन ज़रूर लगवानी चाहिए अगर अपने आप को बचाना है तो।
ये वैक्सीन लगवानी चाहिए जी, बहुत अच्छे फ़ायदेमंद है अपने जीवन का बचाव करने के लिए। ये वैक्सीन लगवानी ज़रूरी है।
आज हम वैक्सीनेशन की सेकंड डोज लगवाने आए हैं। पहली वैक्सीनेशन हम लगवा चुके हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं आई और ये सबको लगवानी चाहिए। आज दूसरी ड्यू हो गई है, मैसेज आने के बाद हम अपनी वैक्सीनेशन लगवाने आए हैं।
अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरिद्वार कुंभ मेले को प्रतीकात्मक रखने का किया आग्रह। कहा, इससे कोरोना संकट से लड़ाई में मिलेगी मदद।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने विभिन्न राज्यों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ समीक्षा बैठक की। कोरोना महामारी से निपटने के लिए राज्यों से मांगे सहयोग और सुझाव। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हरियाणा की बात कार्यक्रम के माध्यम से प्रदेशवासियों को किया संबोधित। कहा, प्रदेश में कोविड वैक्सीन की नहीं कोई कमी। और गेहूं की खरीद का भुगतान सीधे बैंक खातों में आने से प्रदेश के किसान खुश। हमारे सभी दर्शकों से अपील है कि कोरोना संबंधी सुरक्षा के सभी उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएं। आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के तीन आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें। दो गज की दूरी बनाए रखें, हाथ बार बार धोएं और घर से बाहर मास्क हमेशा पहनें। नमस्कार।